नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है TechMoodly चैनल पे। और आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है view points of operating system. इसके अगले वीडियोस में हमने जाना था कि एक operating system क्या करता है किसी कंप्यूटर के अंदर, उसका रोल क्या होता है, और उस रोल को डिटेल में समझने के लिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे operating system from two view point, जिसमें एक User Point of View होगा और दूसरा System Point of View होगा। तो बिना देर किए अपने शुरू करते हैं। यहाँ User Point of View का मतलब होगा कि user के व्यू में operating system का क्या रोल है, और System Point of View का मतलब होगा कि कंप्यूटर सिस्टम के अंदर operating system का क्या रोल है। तो सबसे पहले हम User Point of View के बारे में बात करेंगे। User Point of View में हम दो चीज़ें कंसीडर करेंगे। पहला होगा Single User View Point और दूसरा होगा multi user view point. Single user view point का मतलब हुआ कि किसी कंप्यूटर को एक समय में कोई एक बंदा उसको एक्सेस कर पाता है। जैसे हम नॉर्मल कंप्यूटर यूज करते हैं तो हम एक समय में एक ही इंसान यूज कर पाता है। मान लीजिए कि आपने कंप्यूटर के अंदर बहुत सारे user बना दिए, चार पांच user बना दिए, लेकिन एक समय में आप एक ही user के साथ काम कर पाते हैं ना। अगर एक user है वो काम कर रहा है तो ऐसा तो नहीं है कि आप जाके अपने user को सेम ही कंप्यूटर में एक्सेस कर लेंगे। पहले आपको लॉग आउट करना होगा, फिर आप दूसरे user में जाएंगे, या फिर आप दो कीबोर्ड रख देंगे तो दोनों एक साथ एक्सेस नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो Single User Operating system में बाउंडेशन होता है कि एक समय में एक ही user उसको एक्सेस कर सकता है, तो वो हो गया Single User. मल्टीपल user में क्या होता है कि मल्टीपल User Operating system के व्यू में एक कंप्यूटर सिस्टम को मल्टीपल user एक्सेस करते हैं। एक मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है, यानी कि एक सर्वर टाइप का कंप्यूटर होता है, जहां पे चार टर्मिनल लगा दिए जाते हैं। टर्मिनल इन द सेंस की चार आउटपुट देखने के लिए मॉनिटर लगा दिए जाते हैं और इनपुट के लिए उनके पास माउस, कीबोर्ड और अलग-अलग इनपुट डिवाइसेस होते हैं। डेटा चारों user एक साथ इनपुट कर सकते हैं, एक साथ एक्सेस कर सकते हैं, एक साथ उनके एप्लीकेशन पे प्रोसेस हो सकता है। तो मान लीजिए चार user हैं और चारों एक साथ अगर किसी मेन फ्रेम कंप्यूटर से कनेक्टेड हैं और एक साथ टर्मिनल पे काम कर रहे हैं, जहां user बैठता है उसको हम टर्मिनल बोल रहे हैं। ठीक है, जहां पे मॉनिटर कनेक्टेड है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, उसको हम टर्मिनल बोल रहे हैं। लेकिन वो एक्सेस क्या कर रहे हैं, एक ही मेन फ्रेम कंप्यूटर को कर रहे हैं। उसमें चार भी user हो सकते हैं, चार सौ भी user हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है। तो यहाँ चार user का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो यहाँ मान लीजिए एक ही operating system है और वो operating system का काम क्या है कि कौन से user को कितना प्रोसेस, कितना सीपीयू टाइम, कितना मेमोरी स्पेस देना है, ये डिसाइड करता है, यानी कि रिसोर्स एलोकेट करता है। इन सबको जितने भी इनके क्षमता के अनुसार रिसोर्सेज चाहिए उसको प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, operating system का काम ये होता है।
अब देखिए यहाँ इस एग्जांपल में चार user बैठे हुए हैं, तो यहाँ operating system को ये भी डिसाइड करना होता है कि कोई user एक्स्ट्रा में लेके ना बैठ जाए, मतलब जितना एलोकेट किया जाए उतना ही उसके पास रहे, ऐसा ना हो अगर operating system ना हो तो वो एक्स्ट्रा लेके बैठ जाएगा। तो इस चीज़ को भी मैनेज किया जाता है कि चारों user एफिशिएंटली काम कर सके। अगर वो एफिशिएंट, मान लीजिए एक बंदा एफिशिएंट काम करता है, बाकी के तीन ऐसे ही रह जाते हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं है ना मेन फ्रेम से जोड़ने का, तब तो सिंगल operating system भी काम करता है। लेकिन बड़े बड़े कंपनीज में क्या होता है कि वो सिंगल operating system नहीं दिया जाता है, क्योंकि बहुत सारे डेटा को एक्सचेंज करना होता है, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करना होता है, सब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, तो इसलिए मेन फ्रेम कंप्यूटर के साथ उनको जोड़ दिया जाता है ताकि OS एक जगह लोड हो गया, एप्लीकेशन एक ही जगह इंस्टॉल किया गया और चारों टर्मिनल पे दिख रहा है और चारों user यूज कर पा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ operating system का काम रिसोर्स को एलोकेट करना होता है। Multi User View Point में एक और केस हो सकता है कि जहां मेन फ्रेम कंप्यूटर के साथ ये लोग जुड़े थे एक टर्मिनल के साथ, वहीं हो सकता है कि कुछ user सर्वर से कनेक्टेड हो और यूजर्स के पास सिंगल operating system हो लेकिन कनेक्टेड हो एक सर्वर के साथ, तो अगर कोई डेटा चाहिए तो वो वहां से एक्सेस कर सकता है, अगर कोई एप्लीकेशन सर्वर पे इंस्टॉल है उसको क्लाइंट में वो रन कर सकता है। इसके अलग अलग प्रोसेस हैं जो आपको समझना है, आपने पढ़ा भी होगा और आप अगर नहीं जानते हो तो आप इन चीज़ों को पढ़िए, इंटरनेट से पढ़िए, यूट्यूब से पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, पर इनको समझिएगा। वहाँ operating system का काम होता है कंट्रोल करना, रिसोर्सेज को कंट्रोल करना। मान लीजिए कि सर्वर में एक operating system होता है जो सर्वर operating system जिसको बोलते हैं, क्लाइंट के पास जो operating system होता है उसको क्लाइंट operating system बोलते हैं। तो सर्वर operating system उधर की तरफ रिसोर्स को कंट्रोल करता है कि सारे यूजर्स को बराबर बराबर रिसोर्स मिले, क्योंकि एक सर्वर से एक ही user तो कनेक्टेड है नहीं, बहुत सारे user कनेक्टेड होते हैं। यहाँ user के जो सिंगल operating system होता है वो अपने एंड पे सारे प्रोसेस जो जो एप्लीकेशन चल रही हैं उन सभी को बराबर बराबर मेमोरी स्पेस और सीपीयू जितना उनको चाहिए, बराबर बराबर तो नहीं बोल सकते हैं, जितना प्रोसेस को रन करने के लिए चाहिए होता है उतना प्रोवाइड करता है। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि कुछ कंप्यूटर्स होते हैं जिनके अंदर User View नहीं होता है, जैसे एम्बेडेड कंप्यूटर्स होते हैं जो होम डिवाइसेस में आपको देखने को मिल जाएंगे ऑटोमोबाइल्स के अंदर। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, जिसके अंदर user को कुछ भी इंटरेक्ट नहीं करना होता है। एम्बेडेड डिवाइस पे हम किसी और वीडियो में चर्चा करेंगे, पूरे डिटेल में समझेंगे, क्योंकि थोड़ा थोड़ा समझने से थोड़ी सी तो जानकारी आ जाएगी, लेकिन अधूरा ही रह जाता है। अब बात करते हैं System View की। तो System Point of View से कंप्यूटर में operating system का क्या रोल होगा? तो एक कंप्यूटर सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से operating system जो होता है वो एक प्रोग्राम होता है जो कि मोस्टली इन्वॉल्व होता है हार्डवेयर के साथ, क्योंकि आपने operating system के वीडियो में भी जाना होगा कि जो operating system होता है वो कंप्यूटर हार्डवेयर को मैनेज करता है और मैनेज करके उसके जो रिसोर्सेज हैं उनको प्रोवाइड करता है एप्लीकेशन को रन करने में और user के साथ इंटरेक्ट करवाने में, ठीक है। कंप्यूटर हार्डवेयर के अंदर बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं, सीपीयू होता है, मेमोरी होता है, फाइल स्टोरेज डिवाइस होता है और ऐसे बहुत सारे हार्डवेयर डिवाइसेस होते हैं। और इन एलिमेंट्स को यानी कि इन पार्ट्स को हम रिसोर्स बोलते हैं। तो रिसोर्स को एलोकेट करना ही operating system का मेन काम होता है। और ऐसा बोल सकते हैं कि operating system इन रिसोर्सेज को मैनेज करने के लिए एक मैनेजर है जो कि रिसोर्सेज को मैनेज करता है। जब user एक साथ कई सारे एप्लीकेशंस पे काम कर रहा होता है ना, तो वहां operating system ये डिसाइड करना पड़ता है कि कौन से स्पेसिफिक प्रोग्राम के लिए कितने रिसोर्सेज किसको एलोकेट करना है। मान लीजिए आप एक साथ वर्ड फाइल पे भी काम कर रहे हैं, एक्सेल फाइल पे भी काम कर रहे हैं और साथ ही साथ आप इंटरनेट पे ब्राउजिंग भी कर रहे हैं। अब ये तीन एप्लीकेशन चल रहे हैं और तीनों के लिए कुछ ना कुछ मेमोरी स्पेस चाहिए होगा, कुछ ना कुछ सीपीयू लोड टाइम चाहिए होगा, कहीं ना कहीं ये इसमें जो आप सेव करेंगे उसके लिए फाइल स्टोरेज डिवाइसेस चाहिए। तो इन सभी को मैनेज करना ये operating system का काम है। और आप कोई भी एप्लीकेशन नहीं भी चलाते हैं तो भी विंडोज के यानी कि operating system के अपने कुछ प्रोसेस होते हैं जो चल रहे होते हैं बैकएंड में। आप टास्क मैनेजर ओपन करके चेक कर सकते हैं। और ये प्रोसेस बहुत जरूरी होते हैं कंप्यूटर को स्मूथली एफिशिएंटली चलाने के लिए, ठीक है। उनमें से अगर एक भी अगर आपने प्रोसेस को एंड कर दिया तो हो सकता है आपका सिस्टम थोड़ा सा करप्ट हो जाए या पूरी तरह काम करना बंद कर दे। तो कहीं ना कहीं operating system इन सभी को मैनेज कर रहा है, जितने भी रिसोर्सेस हैं कंप्यूटर सिस्टम के अंदर उन सभी को मैनेज कर रहा है। मान लीजिए आप कोई फाइल सेव करते हो तो operating system आपको ऑप्शन देता है कि कहाँ पे सेव करना, क्या नाम रखना। तो ये operating system की मदद से ही तो होता है, नहीं तो आप मैनुअली कमांड में लिख के कभी चेक करना कितना परेशानी होती है। और कमांड लाइन भी तभी काम करता है ना जब आपके सिस्टम के अंदर operating system होता है। operating system ना हो तो मशीन कोड से ये सब करना कितना पॉसिबल है यार, सबके लिए पॉसिबल थोड़े है और सब कोई कोडर थोड़े है जो ये सब कोड करेगा। अच्छा, एक कंप्यूटर सिस्टम के अंदर बहुत सारे इनपुट डिवाइसेस, बहुत सारे आउटपुट डिवाइसेस ऐड होते हैं। जैसे मान लीजिए आप माउस किसी कंप्यूटर के अंदर इनपुट कर रहे हैं, उसके केबल को लगा रहे हैं या फिर वायरलेस माउस है उसको कनेक्ट कर रहे हैं, तो operating system ही है जो उसको कनेक्ट करवाता है, क्योंकि operating system आपको अलर्ट देता है कि आपका माउस कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है तो आपको मैसेज देगा, अगर कनेक्ट नहीं हुआ है तो भी वो आपको मैसेज देगा, अलर्ट देगा, तो आप समझ पाते हैं। आप कोई भी इनपुट डिवाइस अटैच करेंगे या फिर आउटपुट डिवाइस अटैच करेंगे तो वो operating system को पता चल जाता है, वो सेंस कर लेता है कि हाँ मॉनिटर लगा है कि कीबोर्ड लगा है कि माउस लगा है, यूएसबी ड्राइव लगा है, क्या लगा है। तो यहाँ जो operating system का रोल होता है वो कंट्रोलिंग का होता है। जैसे ही आप अपने कंप्यूटर से माउस को डिटेच करते हैं यानी कि निकाल लेते हैं तो आपके कंप्यूटर को पता चल जाता है कि आपके कंप्यूटर में माउस नहीं है। आप कीबोर्ड को डिटेच करते हैं तो आपके कंप्यूटर को पता चल जाता है कि इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड नहीं है। तो कहीं ना कहीं वो सेंस कर लेता है कि कौन से डिवाइसेस ऐड हो रहे हैं और कौन से डिवाइसेस डिटेच हो रहे हैं। तो इसलिए हम कंप्यूटर के operating system को कंट्रोल प्रोग्राम भी बोल सकते हैं या कंट्रोल मैनेजर भी बोल सकते हैं, जो कि user के प्रोग्राम्स के एग्जीक्यूशन में बहुत मदद करता है। प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मतलब प्रोग्राम को रन करने में मदद करता है। और लास्ट में मैं ये बता दूं आपको कि operating system सिंपली ऑपरेशन और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस और कंप्यूटर हार्डवेयर इन सभी को मैनेज करता है। पर ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इतने ही चीज़ों को मैनेज करता है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसके बैक एंड में। जैसे जैसे आप पढ़ेंगे operating system को, वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि operating system के अंदर बहुत सारे टर्म और टेक्निक्स हैं जो operating system प्रोवाइड करता है, और इसको डेवलप करने के लिए आपके पास बहुत सारे नॉलेज होने चाहिए। इसलिए कोई भी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का स्टूडेंट operating system के बारे में डीपली पढ़ता है। तो दोस्तों ये था हमारा operating system from two view points, जिसके अंदर हमने जाना कि User Point of View से कंप्यूटर के अंदर operating system का क्या रोल होता है, कंप्यूटर सिस्टम के View Point से operating system का रोल एक कंप्यूटर के अंदर क्या होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।